जिन्दगी में दो चीज़े तूटने के लिए ही होती हैं सांसे और साथ सांसे तूटने से इनसान एक बार मरता है और साथ तूटने से इनसान बार बार मरता है जब तक खुद पर ना भी दे लोगों को दूसरे के दर्द का एहसास ही नहीं होता मैं क्यों कुछ सोच कर दिल छोटा करूं वो उतनी ही वफा कर सका जितनी उसकी आउकात थी इनसान अगर प्यार में पढ़े तो गम में पढ़ ही जाता है क्योंकि प्यार किसी से चाहे कितना भी करो थोड़ा सा कम पढ़ ही जाता है मेरी आखें भी मुझसे सवाल करने लगी है आखिर क्या है उस शक्स में ऐसा जिसकी वज़े से तुम मुझे रोज भिगो देते हो वैसे तो दिल बहुत बड़ा है हमारा पर जिन्दगी में लोग ऐसे मिले जिनकी इस दिल में रहने की कोई आउकात ही नहीं जितनी बे इंतहा मुहबद हमने तुझ से कीती अगर खुदा से की होती तो शायद वो भी मान जाता ये सच है कि रिष्टों का तूट जाना अच्छा नहीं होता लेकिन इस वहम का तूट जाना बहुत अच्छा होता है कि वो व्यक्ति आपका अपना नहीं था जिसे आप अपना समस्ते थे भूल कर भी कभी मुसीबत में मत पढ़ना खामखा ही अपने और गैरों की पहचान हो जाती है चाहे दुनिया कितना भी नजरंदास कर ले पर महबबत नजरंदास कर दे तो जान निकल जाती है तूटकर बिखर जाते हैं वो लोग मिट्टी की दीवारों की तरह जो खुश से भी जादा किसी और से महबबत किया करते है महबबत सच्ची हो और सनम बेवफा नहो ये कहानी कुछ अधूरी सी लगती है वो जिने हम सौब देते हैं दिल की सारी धड़कने वो हमें अपना एक पल देने को भी हजार बार सोचते हैं जब कोई आपका हाथ और साथ दोनों ही छोड़ देता है तब परमात्मा किसी न किसी को आपका हाथ थामने के लिए जरूर भेजता है जिन्दगी भर साथ निभाने की कसम खाने वालों को भी हमने बिछड़ते देखा है हमने महबत को भी अपना रंग बदलते देखा है एक कोशिश भी नहीं की उसने मुझे रोकने की शायद उसे मेरे चले जाने का ही इंतिजार था मेरा आईना मेरे अपनों से बढ़कर निकला मैं जब भी रोया ये आईना भी मेरे साथ ही रोया इस दुनिया मैं जिसको सबसे अलग समझा था पर अफसोस वो भी औरों की तरह ही निकला